हेलो दोस्तों, HP GK with Vicky YouTube channel में आपका स्वागत है। I hope सब बढ़िया होंगे। आज हम इस वीडियो में इंडियन जीके के टॉप टेन एमसीक्यूज को डिस्कस करेंगे, जो कि आपके आने वाले एग्ज़ाम के लिए हेल्पफुल होंगे। अगर ये वीडियो आपको एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो फर्स्ट क्वेश्चन है आपका, हड़प्पा के लोगों की लिपि में होता था। ऑप्शन ए अर्थ चित्रलिपि रचनाओं का वर्ग, ऑप्शन बी ज्यामितीय आकृति का वर्ग, ऑप्शन सी चित्रों और ज्यामितीय आकृति का संयोजन, या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर है आपका ऑप्शन ए अर्थ चित्रलिपि रचनाओं का वर्ग। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, बौद्ध इतिहासकार तारनाथ डैश से थे। Option A Tibet, option B चीन, ऑप्शन सी मंगोलिया या ऑप्शन डी जापान। तो इसका राइट आंसर है आपका option A Tibet. Next question है आपका, महान भारतीय दार्शनिक सारीकर इसकी हिमायत करते थे। Option A Advaita, option B Dvaita या ऑप्शन सी विशिष्ट द्वैत या इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर है आपका ऑप्शन ए अद्वैत। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, सतारह सौ बारह ईस्वी में सिंध की अरब विजय इसके नेतृत्व में हुई थी। Option A Mohammad bin Qasim, option B Sabuktigin, option C Mahmud Ghaznavi या ऑप्शन डी कुतुबुद्दीन। तो इसका राइट आंसर है आपका option A Mohammad bin Qasim. Next question है आपका, निम्न में से कौन सा राजा और उसके वंश का युग्म सही है? Option A Pulakeshin Chalukya, option B Bhoj Chauhan, option C Amoghavarsha Pratihara या ऑप्शन डी धर्मपाल राष्ट्रकूट। तो इसका राइट आंसर है आपका option A Pulakeshin Chalukya. Next question है आपका, कांची डैश की राजधानी थी। Option A Chola, option B Bahmani, option C Pallava या ऑप्शन डी विजयनगर।
तो इसका राइट आंसर है आपका option A Chola. Next question है आपका, मयूर सिंहासन के लिए मनाया गया था। Option A Jahangir, option B Akbar, option C जहाँ शाहजहां या ऑप्शन डी औरंगज़ेब। तो इसका राइट आंसर है आपका option C Shahjahan. Next question है आपका, अकबर ने दीन ए इलाही की स्थापना की थी प्राथमिक रूप से। ऑप्शन ए हिंदू और मुस्लिम के बीच मतभेद का अंत लाने के लिए, ऑप्शन बी एक राष्ट्र धर्म स्थापित करना जो हिंदू और मुस्लिम को स्वीकार हो, ऑप्शन सी जाति और सांप्रदायिक समन्वय को निश्चित करना, या ऑप्शन डी धार्मिक और सभा मनाना। तो इसका राइट आंसर है आपका ऑप्शन बी एक राष्ट्र धर्म स्थापित करना जो हिंदू और मुस्लिम को स्वीकार हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, सतारह सौ सत्तावन में सिराज उद्दौला को किसने हराया था? Option A Canning, option B Hastings, option C Clive या ऑप्शन डी कॉर्नवालिस। तो इसका राइट आंसर है आपका option B option C Clive. Next question है आपका, अंकोर वाट के मंदिर में प्रतिमाएँ डैश की थी। बुद्ध, हिंदू देवी देवता, तीर्थंकर या कंबोडिया राजा। तो इसका राइट आंसर है आपका ऑप्शन बी हिंदू देवता। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, मौर्य काल का उत्कृष्ट नमूना इनमें से प्रस्तुत होता है। गुफा वास्तुकला, ऑप्शन बी स्तंभ, ऑप्शन सी स्तूप या ऑप्शन डी चैत्य। तो इसका राइट आंसर है आपका ऑप्शन बी स्तंभ। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, कौन सा वैदिक मूल पाठ नहीं है? स्मृति, ब्राह्मणा, उपनिषद या अंग। तो इसका राइट आंसर है आपका ऑप्शन डी अंग। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, पटना का पुराना नाम था Kaushambi, option B Pataliputra, option C Kannauj या ऑप्शन डी कपिलवस्तु। तो इसका राइट आंसर है आपका ऑप्शन बी पाटलिपुत्र।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, लोधी वंश के शासक थे शुद्ध अफगानी, ऑप्शन बी शुद्ध तुर्क, ऑप्शन सी तैमूर तुलक या ऑप्शन डी अफगानिस्तान में बसे हुए तुर्क। तो इसका राइट आंसर है आपका ऑप्शन ए शुद्ध अफगानिस्तान अफगानी। अगर ये वीडियो आपको एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगे तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you. जय हिंद, जय हिमाचल।